अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्या में आप जानेंगे ट्रेडिंग अन् प्रॉफिट अन् लास अकाउंट क्या होता है और ट्राइल बेलन्स शीट के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा कि ट्राइल बेलन्स क्या है इसके आवशक्ता क्यों होती है और लेजर से ट्राइल बेलन्स शीट कैसे बनाया जाती है जब हम किसी प्रोफेशन या बिजनस में होते हैं तो उसका उद्देश्य होता है मुनाफा यानी प्रॉफिट का माना और इसी उद्देश्य से हिसाब किताब भी रखा जाता है हिसाब किताब रखने से ही हमें बता चलता है कि व्यापार या व्यावसाई में प्रॉफिट हो रहा है या लॉस आपको याद होगा कि हमने ट्रायल बैलन्स शीट में सभी अकाउंट्स को उनकी प्रकृति के हिसाब से लाइबिलिटीज, असेट्स, इंकम और एक्सपेंसेज में बाटा था वर्ष समापती पर व्यावसाई में प्रॉफिट हुआ या लॉस ये निकालने के लिए हमें ट्रायल बैलन्स में हमारे जितनी भी इंकम और एक्सपेंसेज से संबंधित अकाउंट्स हैं उनके बैलन्स ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करना होते हैं अब ये समझ लेते हैं कि ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या है ये भी अन्य अकाउंट्स की तरह ही एक प्रकार का अकाउंट है सुविधा की दृष्टी से हम दो भागों में बाच सकते हैं। पहला ट्रिडिंग अकाउंट और दूसरा प्रॉफित अनल एकाउंट आये आप देखते हैं कि ये दोकडिक और इन दोनुद काटों में से किस में इंकम और एक्सफेंसे से संबंधित कौन से अकउंस ट्रांसफर किये जाते हैं और उसे इस खाते में व्यापार में हुई खरीद, विक्री, प्रारंभिक स्टॉक, अंतिम स्टॉक और सभी प्रत्यक्ष व्य यानि डिरेक्ट एक्सपेंसे शामिल किये जाते हैं उप्रोक्त परिभाशा में उप्योग किये गए शब्दों में से हम आपको खरीद, विक्री और डिरेक्ट एक्सपेंसे के बारे में पहले ही बता चुके हैं अब प्रारंभिक स्टॉक तथा अंतिम स्टॉक को समझ लेते हैं किसी भी व्यवसाय में वर्तमान में हमारे पास किसी भी मात्रा में जो माल उपलब्ध है वो स्टॉक कहलाता है वर्ष के अंत में जो माल बिना विकार रह जाता है वो उस वर्ष का क्लोजिंग स्टॉक कहलाता है और अगले साल के लिए वही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाता है जैसे 31 मार्च 2020 को वर्ष समापती पर हमारे पास 10 टीवी थे जिनका मुल एक लाख रुपए है तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा और अगला वर्ष जो 1 अप्रेल 2020 से प्रारंभ हुआ उसके लिए यही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाएगा आए अब हम व्यापर खाता बना लेते हैं इसमें सबसे पहले डेविट साइग में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं चुँकि हमारा कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं है इसलिए हम ओपनिंग स्टॉक के आगे जीरो लिख रहे हैं अब एक एक करके ट्रेडिंग अकाउंट से संबंदे जितने भी खाते जासे कि खरीद विक्री और सभी प्रत्यक्ष वैके खातों के जो भी बैलन्स हैं वो यहाँ पर लिख देंगे एक महतुपून बात का ध्यान रखें ट्राइल बैलन्स में जो बैलन्स डेबिट में है उसे ट्रेडिंग अकाउंट में भी डेबिट साइड में लिखेंगे तथा जो balance credit में हैं उसे credit side में लिखेंगे साथ ही हम जो balance trial balance से trading account में ले आएंगे उनकी पहचान के लिए trial balance में उसे लाल रंग कर देंगे opening stock के बाद debit side में ही purchase account का balance लिख लेते हैं इसके बाद हमारा direct expenses का एक ही खाता है freight account का हम उसका balance भी लिख देंगे चलिए अब trading account में right side में हमारे sales account का balance लिख देते हैं और इसके बाद हमारा जो भी closing stock होगा वो लिखना होगा हमारा कोई closing stock नहीं है इसलिए यहां हम zero लिख रहे हैं और इन दोनों पक्षों का total लगा लगए है थ्चान रखें यदि credit side का total debit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर दोना लिख दोनों के total cheaper देडिग राथ हमारा be Pink Bell लोश कर दोना जोता है और उर यद्नान वह सकती gross profit हुआ है अब हम gross profit निकाल लेते हैं credit side का total है 1,00,000 रुपए debit side का total है 81,100 रुपए तो यहाँ पर हमको gross profit हुआ 18,900 रुपए accounting के principle के अनुसार दोनों पक्षों यानि debit का total और credit का total बरावर आना चाहिए तो यह amount हम debit side में लिखकर के दोनों पक्षों को परावर कर लेते हैं अब हम gross loss को समझने के लिए एक उधारण देख लेते हैं देखे इस उधारण में debit side का total credit side के total से अधिक है मतलब हमें gross loss हुआ है हम gross loss निकाल कर देख लेते हैं, डेविट साइट का टोटल है 1,20,000 रुपए और क्रेडिट साइट का टोटल है 1,00,000 रुपए तो यहाँ पर ग्रॉस लॉस हुआ 20,000 रुपए का हमने आपको समझाने के लिए यह जो उदारन बताया था, इसे हम हटा देते हैं यह जो ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस हमें ट्रेडिंग अकाउंट से प्राप्त होता है, आगे उसे प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट में ले जाना होता है एक महतुपुन बाध्यान रखें, जब भी हम किसी खाते का बैलन्स आगे ले जाते हैं, तो उसे अपोजिट साइड में लिखते हैं जैसे कि हमने ट्रेडिंग अकाउंट में जो डेबिट साइड में क्रॉस प्रॉफिट निकाला है, उसे प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट में ले जाएंगे, तो क्रेडिट साइड में लिखेंगे चलिए अब हम Profit and Loss Account पर काम कर लेते हैं पर उससे पहले हमें इसकी परिभाशा समझनी होगी व्यापार खाता बनाने के बाद लाभानी खाता बनाया जाता है और इससे व्यापार के शुद्ध लाभ यानी Net Profit या शुद्धानी यानी Net Loss को निकाला जाता है इसमें हम व्यापार खाते में जो भी अकाउंट ले चुके हैं उनको छोड़कर Income और Expenses के शेश सभी खाते लेते हैं यानि Indirect Income और Indirect Expenses के सभी खाते इसमें लिये जाते हैं और इससे प्राप्त शुद्ध लाभ या शुद्धानी पूंजी खाते में ट्रांसफर कर दी जाती है यहां से हम अपना Profit and Loss अकाउंट बना रहे हैं सबसे पहले यदि हमें व्यापार खाते से Gross Profit हुआ है तो उसे Right Side में लिखना होता है जो कि हम लिख चुके हैं यादि हम एक Gross Loss Profit हुआ है तो उसे हम Left Side लिखते हैं इसके बाद Right Side में हमारी जितनी भी Indirect Income है वो लिख देंगे और Left Side में जितनी भी हमारे Indirect Expenses है वो लिख देंगे दोनों साइट का टूटल लगाएंगे देखे हमारा Credit Side का टूटल Debit Side के टूटल से अधिक है तो इसका ताथ पर यह है कि हमें Net Profit प्राप्थ हुआ है यहां दोनों पक्षों का अंतर जो की हमारा Net Profit है वो लिख देंगे ऐसा करते ही देखिए दोनों पक्ष भी समान हो गए है यहां तो हमें Net Profit हुआ है लेकिन यदि Net Loss हुआ होता तो उसे किस प्रकार लिखते आए एक उधारन की सहता से समझ लेते हैं यह देखिए इस उधारन में डेबिट साइट का टूटल क्रेडिट साइट के टूटल से अधिक है बतलब हमें Net Loss हुआ है हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हटा देते हैं यह जो Net Profit या Net Loss हमें Profit and Loss Account से प्राप्थ होता है उसे Capital Account में ट्रांसफर करना होता है चलिए हमें Profit and Loss Account से जो Net Profit प्राप्थ हुआ है उसे Capital Account में ट्रांसफर कर देते हैं जय सके हमने आपको trading account के अंत में बताया था कि जब हम किसी खाते के balance को आगे ले जाते हैं तो उसकी entry opposite side में करते हैं तो net profit की हमारी entry capital account में credit side में होगी देखें profit होने से हमारे capital account का balance बढ़ गया है इस तरह अभी हमने जो काम किया उसका साराँच ये है कि हमने trial balance से income और expenses के सबी खातों को trading and profit and loss account में transfer कर दिया यानि ये खाते अब समाप्त हो गए हैं और trading and profit and loss account से हमें जो profit प्राप्त हुआ उसे हमने capital account में transfer कर दिया और ऐसा करते ही हमारा profit and loss account का काम भी समाप्त हो गया अब हम एक काम और करेंगे trial balance से जिन खातों का balance हम trading and profit and loss account में ले जा चुके हैं और जिने हमने पहचानने के लिए लालरंग भी किया हुआ है उन सभी खातों को हम trial balance से हटा देंगे देखे यहां आप सिर्फ assets और liabilities के खाते ही दिखाई पड़ रहे हैं पर यहां एक समस्या भी आ रही है नीचे दोनों पक्षों का जो total है उसमें difference आ रहा है जबकि accounting के principles के हिसाब से यह दोनों पक्ष बराबर होने चाहिए इसका करण यह है कि यहां जो capital account का balance लिखा है वो पुराना है हम इसे हटा कर capital account का current balance यहां पर लिख देते हैं देखिए ऐसा करते ही दोनों पक्ष बराबर हो गए है इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह हमने trial balance के आधार पर अपना trading and profit and loss account बनाया और अपने व्यवसाय में होने वाले लाभ या हानी की जानकारी प्राप्त की और यही हमारे हिसाब किताब रखने का मुख्य उद्देश भी था जो कि यहां पर पूरा हो रहा है तैली में हमें trading and profit and loss account नहीं बनाना होता है वो हमें एक preview देता है जिसके आधार पर हमें कुछ transfer entries करना होती है ज्यान रखने की बात यह है कि टैली में इसका नाम सिर्फ profit and loss account है हमारी अगली वीडियो में आप balance sheet के बारे में जा रहेंगे और उसी के साथ हमारी accounting संबंधित जरूरी जानकारी पूरी हो जाएगी